So what's up guys, welcome to the channel. Very good afternoon. आज मॉर्निंग नहीं है। सो, बात करते हैं मार्केट में क्या चल रहा है। आज हम दो तीन इंटरेस्टिंग uh, उड़ती उड़ती खबरें जो आई हैं उनके बारे में बात करेंगे एंड उसके बाद थोड़ा सा टेक्निकल्स की तरफ देखेंगे। देखेंगे यहाँ पे बिटकॉइन क्या इंटरेस्टिंग पैटर्न हमको दिखा रहा है, एज वेल एज दो दिन में यहाँ पे बिटकॉइन से क्या एक्सपेक्टेड हो सकता है। तो with that guys, as always like button ज़रूर दबाएं अगर आपको ये वीडियोस पसंद आते हैं, एंड चैनल पर अगर आप सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब करना मत भूलें। चलिए चलते हैं पहली न्यूज़ आइटम की तरफ जो आज के दिन की निकल कर आती है, वो ये है कि एफटीएक्स के जो इंजीनियरिंग चीफ हैं निषाद सिंह, वो यहाँ पे मोस्टली फेड्स, एफबीआई वगैरह के साथ कोई डील करने वाले हैं, ऐसा यहाँ पे नज़र आ रहा है। आपको अगर नहीं मालूम तो यहाँ पे निषाद को ऑलमोस्ट 500 मिलियन डॉलर का लोन जो है यहाँ से एफटीएक्स के अंदर से, एफटीएक्स के पैसे में से जो है यहाँ पे निकला था। नाउ बोल रहे हैं कि यहाँ पे ही मे होल्ड, उनके पास एक बहुत की इंफॉर्मेशन हो सकती है जो यहाँ पे दिखा सकता है कि सैम बैंकमैन फ्रीड ने फेडरल कैंपेन फाइनेंस के लॉज को वायोलेट किया है नहीं किया। तो बेसिकली यहाँ पे फेड्स कोशिश कर रहे हैं सैम बैंकमैन फ्रीड को अंदर करने का, इधर उधर से कुछ ना कुछ निकाल कर, और बाकी के कुछ सीक्रेट सोर्सेज, चाहे वो पॉलिटिक्स के हैं चाहे क्या है, कोशिश कर रहे हैं सैम बैंकमैन फ्रीड को बाहर रखने का। तो यहाँ पे निषाद सिंह का बोला जा रहा है कि हो सकता है यहाँ पे ये थोड़ा बहुत जो है कहीं ना कहीं कोलैबोरेट कर जाएं। नंबर दो पे इसी मामले को लेकर जो निकल आता है, सैम बैंकमैन फ्रीड का एक और कंपनी के थ्रू यहाँ पे 490 मिलियन डॉलर के शेयर्स, रॉबिनहुड के शेयर्स जो यहाँ पे थे। अब आप ये नोटिस करें, यहाँ पे ये वो ही इंसान है जो बोल रहा था मेरे पास एक लाख डॉलर भी नहीं है। He still had 490 million dollars worth of shares जो यहाँ पे डीओजे ने सीज कर लिए हैं। तो इसका कुछ ये अगर हम यहाँ पे अनुमान भी लगाना चाहें कितने करोड़ों रुपए हो गए, हम सो जाएंगे यहाँ पे और काउंट नहीं कर पाएंगे यहाँ। So that is crazy. 55 million Robinhood shares यहाँ पे सीज किए हैं, जो कि 20.7 मिलियन आता है, जो कि इमरजेंट फिडेलिटी टेक्नोलॉजीज़ के नाम से यहाँ पे लिया गया है। सो सैम बैंकमैन फ्रीड ने जो है, पहले आपको याद होगा मैंने कवर भी किया था कि इसने बोला था कि यार ये वाले शेयर्स मत लो, शेयर्स का तो रहने दो मेरे पास, तो यहाँ पे वो सीज कर लिए गए हैं। Now let's see how this whole thing goes. Now of course market की वैल्यू के हिसाब से ये चेंज होते ही हैं इनकी value, but this is a crazy amount in all in all. So let's see how this whole thing pans out. इसके अलावा रशिया का सैंक्शंस का हमको पता ही चल रहा था, तो रशिया यहाँ पे अब सीबीडीसी सेटलमेंट सिस्टम पे जल्दी से जल्दी काम कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे सैंक्शंस जो हैं अभी तक रशिया पे चल रहे हैं, आप लोग नोटिस कर रहे हैं। तो वो जो चलते हुए वॉर के बीच में यहाँ पे बहुत सारे कंट्रीज़ जो हैं अब यूक्रेन की सपोर्ट में यहाँ पे वेपन्स भेजने को भी तैयार हो गए हैं जो कि यूरोपियन कंट्रीज़ थे। तो वहाँ पे it is it is something that needs to be done from Russia side ताकि उनका जो इकोसिस्टम है वो चलता रहे। तो वहाँ पे फटाफट जो है अपने सीबीडीसी सिस्टम्स को ये लोग यहाँ पे पुश करेंगे। And I would not be surprised अगर हम लोगों को शायद इंडिया के साथ किसी ना किसी तरीके का कोलैबोरेशन यहाँ पे देखने को मिले, क्योंकि इंडिया और रशिया के जो रिलेशन हैं वो आपको पता है वो यहाँ पे अभी तक जो है वो न्यूट्रल रहे हैं। I won't say positive, I won't say negative, but neutral रहे हैं। सो हम लोगों को शायद यहाँ पे कुछ ना कुछ यहाँ इस दोनों सीबीडीसीज के बीच में या मल्टीपल सेटलमेंट सिस्टम्स के बीच में देखने को मिले। And that is going to be a very interesting thing to see यहाँ पे। नाउ चलते हैं हम आ, हमारे जो टेक्निकल्स की तरफ। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट लेवल से यहाँ पे बिटकॉइन जो है रिजेक्ट हुआ है। एंड वो क्या लेवल रिजेक्ट हुआ है, क्यों हुआ है, देखो वॉल्यूम नहीं है पहली बात तो। तो रिजेक्ट जिस लेवल से हुआ है कुछ मोटा मोटा जो है वो सत्रह हज़ार साढ़े तीन सौ से लेके सत्रह हज़ार चार सौ की रेंज के आसपास बनता है। अगर मैं यहाँ पे आपके लिए एक लाइन खींच दूँ अभी तो आप नोटिस करें ये लाइन हमारे लिए जो है नौ नवंबर के बाद से सपोर्ट भी रही है, उसके बाद जो है कंसिस्टेंटली ये लाइन हमारे लिए रेजिस्टेंस रही थी गिवन वन पॉइंट, उसके बाद यहाँ पे सपोर्ट रहा बट वो सपोर्ट फेल हो गया था। तो उसी पॉइंट से यहाँ पे बिटकॉइन ने जो है अभी के लिए रिजेक्शन लिया है। नाउ देखना क्या है, अब बिटकॉइन रिजेक्शन लेके जो 17,200 का लेवल है वहाँ पे रीटेस्ट कर रहा है। एंड आपको मैंने बताया था कि जब एक की लेवल यहाँ पे क्रॉस होता है उसके बाद का रीटेस्ट सक्सेसफुल होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। एंड ये जो करंट कैंडल यहाँ पे अभी रिसेंट पे खुली है that is your retest candle. ये जो पहले की दो कैंडल्स हैं इनको आप बोल सकते हैं रीटेस्ट कैंडल्स हैं बट नहीं भी बोल सकते बिकॉज यहाँ पे क्लियर कट बाउंस हम लोगों को देखने को नहीं मिला है। क्लियर कट बाउंस अब देखने को मिल रहा है बट बात यह है कि ये क्लियर कट बाउंस सस्टेन भी होना चाहिए और कुछ टाइम यहाँ पे हम लोगों को ये अगली कैंडल जो है इसके ऊपर देखने को मिलनी चाहिए। That is very very important. अगर यहाँ पे ये नहीं होता है तो आई थिंक यहाँ पे जो 21 ई एम ए बनता है फोर आवर में that can provide some good support. तो यहाँ पे हम इस 17,200 के लेवल के साथ दोबारा भी युद्ध कर सकते हैं। But there is an interesting thing all together. आज है 10 तारीख, 12 तारीख को हम लोगों को CPI डेटा आना है। तो ये सारा चीज़ माजरा अगर उसके पहले हो जाता है और ये सपोर्ट कंफर्म हो जाता है उसके पहले और वो ठीक ठाक आता है, बहुत नेगेटिव नहीं आता, बहुत पॉजिटिव नहीं आता, लेट्स से वो हल्का सा नेगेटिव भी आता है अगर, तो भी हम लोगों को फिर एक सपोर्ट का फ़ायदा यहाँ पे हो जाएगा। बट अगर हम इस लाइन इस लाइन के नीचे हैं, यहाँ पे मैं डेली में आपको चार्ट दिखा रहा हूँ, 55 डे ई एम ए यहाँ पे सपोर्ट बनने की कोशिश कर रहा है। आप देखें कल का जो दिन का कैंडल था वो यहाँ 55 डे ईएमए के ऊपर क्लोज नहीं हुआ है, युद्ध चला है पूरे दिन बट क्लोज नहीं हुआ। तो यहाँ पे अब इंपॉर्टेंट ये हो जाएगा कि 12 तारीख का जब डेटा आता है हम इस 17,200 के लेवल के ऊपर हों एंड आइडियली हम ये 55 डे ईएमए के ऊपर हों। इसका फ़ायदा ये होगा कि अगर नेगेटिव न्यूज़ आती है तो हम लोगों को इस लेवल पे फिर सपोर्ट मिलने का चांस बढ़ जाता है। अगर हम इसके नीचे हैं देन हम लोगों को फिर वही बिटकॉइन में जो है अप्रॉक्सीमेटली जो है ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास का डंप यहाँ पे मिनिमम देखने को मिल सकता है। I will not be surprised अगर दो परसेंट से ज़्यादा हो, बट इसके इस लेवल के ऊपर यहाँ पे सत्रह हज़ार दो सौ के ऊपर हमें रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब यहाँ पे आप चाहे तो चैनल और पैटर्न्स और बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं, वो सब चीज़ें हैं ही हैं, बट हम लोग एकदम बेसिक एनालिसिस यहाँ पे देख रहे हैं कि कहाँ कौन से price levels can hold things off. This is not an analysis enough जिसके बेस पे आप ट्रेड लें, but this is an analysis enough जिसके बेस में आपको थोड़ा सा आइडिया होगा कि यार मोटा मोटा बिटकॉइन का direction and approximate price levels क्या रह सकते हैं। हम वही ट्राई करते हैं इस चैनल पे, ट्रेडिंग कॉल्स वाला चैनल नहीं है, so that kind of changes things. So this is where we are जब हम बात करते हैं बिटकॉइन की। एंड बिटकॉइन ही क्यों मैं देख रहा हूँ, बाकी के क्यों नहीं देख रहा, बिकॉज बारह तारीख को जो भी होगा और बिटकॉइन से पहले एस एन पी फाइव हंड्रेड के साथ जो भी होगा उसके बाद बिटकॉइन फॉलो करेगा एंड बाकी की पूरी मार्केट साथ में यहाँ पे फॉलो कर सकती है, क्योंकि अभी मार्केट जो है डिटैच नहीं हुई है। सो दैट्स समथिंग जिस पे हमको हमारी नज़र जो है बना के रखनी है। तो आपको क्या लगता है दोस्तों, बारह तारीख को जो है एक्सपेक्टेड रिजल्ट्स हम लोगों को देखने को मिलेंगे या एक्सपेक्टेड से बुरे या अच्छे देखने को मिल सकते हैं? आप नीचे कॉमेंट्स में ज़रूर बताएं। And once again thanks a lot for tuning in for the video and thanks a lot for your support for the like button, subscribe, वो सारी चीज़ें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।